नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश Shivani Astro चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूं कि एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें बेसिक से लेके और एडवांस ASTROLOGY तक सारी चीज पढ़ा रहे हैं। और अगर आप वो सारी क्लास अटेंड कर लेते हैं तो कोई शक नहीं कि आप अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे। अभी लास्ट क्लास के अंदर हमने दशा के बारे में बताया है, तो मैं दशा वाला ही लास्ट क्लास का आपका शेयर करता हूं आपको। उसमें मैंने आपको ये बताया था दशा के अंदर कि विंशोत्तरी दशा क्या है और उसके कैसे निकालते हैं विंशोत्तरी दशा को, ये बताया था आपको मैंने। दूसरा बताया था कि नक्षत्र से कैसे निकालते हैं, कि किस तरीके से हम लोग निकालेंगे नक्षत्र देख के, या चंद्रमा किस नक्षत्र में है वो देख के कि कितनी दशा बाकी रह गई है या कितनी दशा अभी खत्म हो चुकी है। तो ये सब मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। नक्षत्र पद बता चुका हूँ, दशा के प्रकार मैं आपको बता चुका हूँ कि दशा कितने प्रकार की होती है, महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, सूक्ष्म दशा और प्राण दशा, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। और कितने कौन कौन से ग्रह की दशा कितने वर्षों की होती है, ये भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। आज में हम बताएंगे आपको कि दशा इंसान की, वैसे महादशा जो होती है वो इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और कैसी चेंज करती है। महादशा, देखिए महादशा और अंतरदशा दो चीज इंपॉर्टेंट होती है। रिजल्ट जो देती है वो अंतरदशा देती है, रिजल्ट गिविंग जो होती है वो अंतरदशा होती है। महादशा इंसान की प्रकृति को चेंज कर देती है, ईशान इंसान का ऑरा ऐसा बना देती है कि वो अंतरदशा के रिजल्ट को अच्छी तरीके से ग्रेस्प कर पाता है या अच्छी तरह से ग्रेस्प नहीं कर पाता। तो हर ग्रह की दशा में इंसान की प्रकृति कैसी हो जाती है, एक वो चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारी हमको कुंडली में जानना। सूर्य की महादशा किसी की है तो ऐसा आदमी को सोने के व्यापार से लाभ होगा, वो आदमी अनुशासित होगा, अनुशासन में बिलीव करेगा, बशर्ते कि सूर्य बहुत मजबूत है कुंडली में, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा हुआ है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है। ये तो तब की बात है कि सूर्य अगर मजबूत है तो सोने के व्यापार से लाभ होगा, अनुशासन प्रिय होगा, सरकार से उसे काम बन जाएंगे, लगातार परिश्रम करता रहेगा, उसका नेम फेम होगा और हर्ष और शोक में वो समान रहेगा। लेकिन इसके विपरीत अगर सूर्य कमजोर है, सूर्य उसका छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हुआ है, तब या पाप ग्रहों से ग्रस्त है या नीच राशि में बैठा हुआ है, तब क्या होगा? तब वही होगा इसका उल्टा, यानी जो अनुशासन आपने पाया था वो अनुशासन आप खो देंगे, आप गुस्से में रहेंगे बहुत ज्यादा, सरकार से आप बन, सरकार से आपके बनते हुए काम बिगड़ जाएंगे, आपकी ख्याति नहीं बन पाएगी। तो वही चीज आपको देखनी है। मतलब यही है कि सूर्य से आपने देखा कि क्या चीज आपकी प्रकृति हो जाती है, ये प्रकृति आपने निकालनी है।
इसके बाद आती है सूर्य से मैंने ये प्रकृति बताया कि जब भी सूर्य की दशा आएगी तो आपके वनों और पहाड़ों में घूमने की इच्छा हो जाएगी, क्योंकि सूर्य जो है सिंह का स्वामी होता है और सिंह शेर होता है जो वन और जंगल में रहता है। तो ऐसे में आपकी पहाड़ों में घूमने की इच्छा बड़ी पैदा होगी जब भी सूर्य की दशा आएगी, चलो पहाड़ों में चलते हैं या किसी जंगल में घूमने चलते हैं, पिता से संबंध अच्छे बन जाते हैं। अगर सूर्य अच्छा है तो आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। ये जब ही होगा जब सूर्य अच्छा है। अगर सूर्य बुरा है, सूर्य नीच राशि में है और सूर्य आठवें बारहवें भाव में बैठा हुआ है कुंडली के, तब ये सारी घटनाओं के विपरीत रिजल्ट आपको मिलेंगे। अब आ जाते हैं चंद्र पे। जब चंद्रमा आता है तो आपकी दशा, आपकी प्रकृति कैसी हो जाती है? चंद्रमा की दशा आने पर, महादशा आने पर, ये जो मैं बता रहा हूँ ये आपको महादशा के बारे में बता रहा हूँ, क्योंकि महादशा इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और बाकी जो रिजल्ट देती है वो अंतर्दशा देती है। तो चंद्रमा की महादशा आ जाए तो आदमी को पूजा करने का मन करता है, दूध से बने पदार्थों से लाभ होता है उसको, उसकी बुद्धिमत्ता में वृद्धि होती है, बुद्धि में वृद्धि होती है। चंद्रमा अच्छा होना चाहिए, चंद्रमा पक्ष बली होना चाहिए, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा होना चाहिए, शुभ ग्रहों से दृष्ट होना चाहिए, तभी ऐसा होगा। उस दशा में धन की वृद्धि होगी, आपको अच्छी नींद आएगी, आपकी मानसिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, आप स्थिर रहेंगे, मतलब ज्यादा दुख की बात अगर आ गई तो आप परेशान नहीं होंगे। माता का स्नेह आपके साथ बना रहेगा इस दशा के अंदर, कोई रक्त की बीमारी आपको नहीं होगी, शारीरिक ऊर्जा आपके अंदर बहुत रहेगी, स्त्री सुख में वृद्धि होगी आपके। अगर चंद्रमा की महादशा आपकी अच्छी है तो चंद्रमा में स्त्री सुख की वृद्धि होती है। खर्च हेतु धन की उपलब्धता आपके पास रहेगी, खर्चे आपके होंगे लेकिन धन भी आपके पास रहेगा, डिप्रेशन से छुटकारा आपको मिलेगा, सुखपूर्वक भोजन आपको मिलेगा। ये सब बातें होंगी, ये सब ऐसी प्रकृति आपकी इंसान की बन जाएगी जब चंद्रमा उसकी कुंडली में बहुत मजबूत है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है और शुभ ग्रहों से दृष्ट है या अपनी उच्च राशि में। इसके विपरीत चंद्रमा अगर नीच राशि में है, सूर्य से अस्त है, पाप ग्रहों से दृष्ट है और छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हो तो उसकी दशा में ये सब चीजें उलट हो जाएंगी। उलट क्या हो जाएंगी कि स्त्री सुख में स्त्री सुख नहीं मिल पाएगा उसको, खर्च हेतु धन की उपलब्धता उसके पास नहीं हो पाएगी, नींद नहीं आएगी उसको, डिप्रेशन होनी शुरू हो जाएगी, भोजन अच्छे तरीके से उसको नहीं मिल पाएगा, माता का स्नेह उसको अच्छी तरह से नहीं मिल पाएगा, रक्त विकार होने की संभावना उसको हो जाएगी। तो ये सब चीजें होने की संभावना हो सकती है अगर चंद्रमा कुंडली में अच्छा नहीं। तो ये सब कुछ मैं बता रहा हूं आपको महादशा के लिए, तो ये ध्यान आप रखिएगा कि महादशा इंसान की प्रकृति को कैसे चेंज करती है।
मंगल की महादशा आ जाए तो आप पराक्रमी बन जाते हैं, आपको चोट फेंट लगने की उम्मीद हो जाती है। ये मंगल की महादशा में ऐसा होता है कि चोट फेंट लगने की उम्मीद होती है, आप पराक्रमी हो जाते हैं बहुत, अगर मंगल अच्छा हो। मैं फिर मंगल अच्छे की बात कर रहा हूँ कि मंगल आपका केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, उच्च राशि में हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो, तो ऐसी दशा में, ऐसे मंगल की महादशा में शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है, आपको एनर्जी मिलती है, आप बड़े एनर्जेटिक बन जाते हैं, आप बड़े पराक्रमी बन जाते हैं, आप छोटे भाई बहनों से बड़ा अच्छा संबंध आपका हो जाता है, आपका रक्त विकार कोई होता है तो वो ठीक हो जाता है, शुभ कार्यों में आपकी इच्छा बढ़ जाती है, ये सब चीजें आपको होनी शुरू जाती हैं, आपकी पराक्रम की वृद्धि होती है, आपकी लॉजिकल पावर की वृद्धि होती है, आप बहुत लॉजिकल बन जाते हैं। लेकिन चोट चपेट की संभावना अवश्य रहती है, ये ध्यान रखिए। मंगल की महादशा में चोट चपेट की संभावना अवश्य रहती है, छोटे भाई बहनों से प्रेम बढ़ता है, डिप्रेशन से छुटकारा मिलता है। तो ये सब चीजें मंगल की महादशा में होती है, ऐसी प्रकृति आपकी बन जाती है। इसके विपरीत यदि मंगल नीच राशि में हो, आठवें या बारहवें भाव में बैठा हो लगन से, तो उस केस में पराक्रम की हानि होगी, एनर्जी की हानि होगी, आपकी तर्क शक्ति की हानि होगी, आपकी शत्रुओं पर, पराशत्रुओं से आपकी पराजय हो जाएगी और आपको कोई भी आके धमका के चला जाएगा, आप पे आप कुछ कर नहीं पाएंगे। ये सब चीजें मंगल की महादशा में हो जाती हैं, ऐसी प्रकृति इंसान की बन जाती है। एक प्रकृति हम और चेक कर लेते हैं बुध की, कि बुध की महादशा हो तो इंसान की प्रकृति कैसी हो जाती है। कभी भी देखिएगा कि बुध की आपकी महादशा आती है तो इंसान पढ़ने लगता है, उसकी पढ़ने की इच्छा करती है, क्योंकि उससे प्रकृति ऐसी बन जाती है। बुध बुद्धि का कारक है, पढ़ाई का कारक है, राइटिंग का कारक है। तो जो भी कारक हैं इसके बुध के, उनसे संबंधित चीजों की इच्छा होनी शुरू हो जाती है। तो आपका लिखने को मन करता है, आपका पढ़ने को मन करता है, आपका व्यापार करने को मन करता है। आप सोचते हैं कि व्यापार कर लूं, प्रकृति में कि बुध जो है व्यापार का कारक भी है, आपको मानसिक क्लेश भी नहीं होने देता। बुध से पढ़ने की जिज्ञासा होती है, व्यापार की इच्छा होती है, स्किन संबंधित कोई प्रॉब्लम हो तो वो सब खत्म होती है, खेल कूद में आपका मन लगता है, शिल्प कला में आपका मन लगता है, इन सब चीजों में व्यापार में आपको लाभ होता है, पति पत्नी से आपको सुख मिलता है, विद्वानों द्वारा आपकी प्रशंसा होती है। ये जब ही होता है जब बुध जो है आपकी कुंडली के अंदर वेल प्लेस्ड हो, यानी केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में हो, शुभ ग्रहों से दृष्ट हो। इसके विपरीत अगर बुध आपकी कुंडली में नीच राशि में बैठा हो, सूर्य से अस्त हो या छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हो लगन से, तो उस केस में पढ़ने की जिज्ञासा तो फिर भी रहती है, बुध पढ़ाई तो करवा देता है, लेकिन बुद्धि उतना काम नहीं कर पाती, उतनी जल्दी पढ़ाई को आप ग्रेस्प नहीं कर पाते, व्यापार की इच्छा आपकी नहीं होती, व्यापार आपका सक्सेसफुल नहीं हो पाएगा, स्किन संबंधित प्रॉब्लम आपको हो सकती है, खेल कूद में आप अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाएंगे, शिल्प कला में आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, त्रिदोष की पीड़ा आपको होनी शुरू हो जाएगी। ये सब प्रॉब्लम्स आपको होनी शुरू हो जाती हैं अगर बुध की दशा हो, हंसी मजाक में आपका मन नहीं लगेगा, और बुध अगर अच्छा है तो आपका हंसी मजाक में मन भी काफी अच्छा लगेगा, तो बुद्धि वृद्धि होगी। ये सब चीजें हैं जो आपको देखनी है। तो कहने का मतलब यह है कि महादशा सिर्फ इंसान की प्रकृति को चेंज करती है और अंतर्दशा रिजल्ट देती है। तो महादशा यानी इंसान की प्रकृति के अनुसार अगर इंसान अनुशासित होगा, पराक्रमी होगा, एनर्जेटिक होगा, तो अंतर्दशा के रिजल्ट अगर थोड़े बुरे भी मिल रहे हैं तो भी उनको वो ले पाएगा, और रिजल्ट अच्छे मिल रहे हैं तो उनको बहुत एंजॉय कर पाएगा। इसलिए प्रकृति का सही होना बहुत जरूरी है और वो महादशा डिसाइड करती है। इसके अलावा मैं आपसे इतना ही बताना चाहूंगा कि हम लोग ASTROLOGY की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हों वो ASTROLOGY सीख सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। और इसके अलावा कुंडली में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है रेमेडीज, कि कैसे ग्रहों के उपाय किए जाएं, उसके लिए भी एक शॉर्ट टर्म कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं। जो इच्छुक हों उसको ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।